सत्यमेव सत्यमेव Satyamev Jayate.
मुंबई की पारसी कॉलोनी में एक परिवार में जन्मा एक लड़का। बचपन से ही उसे लड़कियों की तरह सजने संवरने का शौक था। लड़कियों के कपड़े पहनना, उनकी तरह रहना उसे भाता था। जिस उम्र में लड़के लड़कियों की तरफ आकर्षित होते हैं, उस उम्र में वो लड़कियों जैसा बनने के सपने देखता था। लेकिन परिवार को उसके तौर तरीकों पर ऐतराज था। कभी हाव भाव को लेकर, कभी चाल को लेकर उसे लगातार परिवार की ओर से तानाकशी का सामना करना पड़ता। लड़का अंदर ही अंदर घुट रहा था, अपनी पहचान को लेकर गहरे असमंजस में था। लेकिन आसपास के लोगों ने ना उससे बात की, ना उसे समझ पाने, स्वीकारने की कोशिश। हालात इतने बिगड़ गए कि लड़के के पास घर छोड़ देने के अलावा कोई चारा नहीं बचा और घर छोड़ देने के कई सालों बाद सिमरन के रूप में उसे अपनी असली पहचान मिली।
सिमरन, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने का।
Thank you.
मुझे बताइए कि 14 साल की उम्र में अपना घर छोड़ देना ये बहुत ही मुश्किल बात है, तो वो क्या हालात थे जिस वजह से आपने ये कदम उठाया?
Uh, मैंने अपने परिवार को मुझसे दूर जाते हुए देखा है। पिताजी ने मुझे ज़िंदगी में कभी एक्सेप्ट नहीं किया, आज के डेट तक मुझे कभी एक्सेप्ट नहीं किया है as the way I am. सवेरे उठने से लेके रात के गुड नाइट तक अगर कोई बच्चे को कंटिन्यूसली 24/7 वो ताना देते रहे, it's just not from your father, but जो भाई बहन होते,
तो आपके भाई बहन ने भी आपको कभी एक्सेप्ट नहीं किया, कबूल नहीं किया आपको?
कभी नहीं। और इतनी नेगेटिविटी मुझे मिली है मेरे परिवार से कि बिना सोचे बिना समझे मैंने सीधा अपने घर से वॉक ऑफ कर दिया है। And I told my father, ऐसे नहीं कि मैंने बिना बोले उनको चले गई, मैंने उनको बोला कि मैं घर छोड़ के जा रही हूँ,
अच्छा, तो उनका क्या रिस्पॉन्स था?
गेट लॉस्ट।
उन्होंने रोका नहीं आपको?
कभी नहीं।
ये तो बहुत मुश्किल हुआ होगा आपके लिए। आप 14 साल के थे, फिर घर छोड़ के आप कहाँ गए?
बॉम्बे सेंट्रल स्टेशन, तीन स्टेशन दूर पे बॉम्बे सेंट्रल स्टेशन है। एक दिन तो रोने धोने में गया, दूसरे दिन पॉकेट, वो जितना पॉकेट में पैसा था, I think I had carried only sixteen rupees in my pocket, सिर्फ सोलह रुपये।
16 रुपए थे आपके पास।
और सोलह रुपये एक दिन में मैंने खर्च कर लिया, भूख लगी थी। तीसरे दिन एक व्यक्ति ने मुझे ऑफर किया एक वड़ा पाव और एक ग्लास, वो चाय की कटिंग ग्लास आती है, और वो व्यक्ति किन्नर थे, हिजड़ा समाज के थे।
हम्म, हम्म, हम्म।
तब उन्होंने मुझे वहाँ से रे रोड लेके गए और मेरी ज़िंदगी रे रोड से शुरू हुई।
जी, जी। क्या क्या चीज़ें आपको करनी पड़ी उस, उस वक्त, उस दौर में?
उनके समाज में ढलने के लिए, उनके साथ रहते हुए, उनके रंग में रंगने के लिए मैंने अपने आप को वहाँ पे मोल्ड करना सीखा। हमारे हिजड़ों में एक बड़ी चीज़ होती है जो हम बोलते हैं ताली।
हम्म, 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 हम्म।
ताली एक्चुअली वहाँ पे हम मैंने सीखा। मुझे चार महीने लगे मेरे शोल्डर लेंथ तक मेरे बाल आने के लिए।
जी।
मैंने भीख मांगना शुरू किया ट्रेन में क्योंकि मुझे मेरा पेट पालना था। आप समझ सकते हो कि एक बच्चे के लिए जो कभी जिंदगी में आउटडोर नहीं देखा, ऑल ऑफ अ सडन अगर वो ट्रेन में जाके भीख मांगता है या सिग्नल पे खड़े रह के हाथ फैलाता है, यू कैन इमेजिन वो कितना डिफिकल्ट होगा। hmm. सामने के वाले के लिए उतना डिफिकल्ट नहीं होता क्योंकि वो अपना शीशा चढ़ाता है, पर मांगने के लिए वो कितना डिफिकल्ट रहता है। और उस दौरान जस्ट बिकॉज मेरे पास कोई अपॉर्चुनिटी नहीं था, मेरे पास कोई जॉब नहीं थी, रात को हाईवे पे खड़ी रही, सॉरी मुंबईया भाषा में हम बोलते हैं धंधा करने के लिए मैं खड़ी थी, सेक्स वर्क के लिए मैं खड़ी थी, तब मैं कंफर्टेबल नहीं थी, मुझे घिन आती थी। तो मेरे फ्रेंड को मैंने बोला कि देखिए मैं I think I am not comfortable, कोई मुझसे नहीं हो रहा है, कोई नाचने गाने का होगा तो बताइए ना।
ये मुझसे नहीं होगा।
तो खार में, खार स्टेशन के बाहर वेस्ट में एक डांस बार था, तो उसने एक टाइम ऐसे ही बात कर लिया था। तो उस सेठ ने बोला था कि अगर आपके पास कोई ऐसा हिजड़ा है तो आप लेके आइए मेरे बार में, वो ओपनिंग गाना उनको दे देवे, क्योंकि पहले तो साईं बाबा की आरती होती है, उसके बाद फिर तुमको नचवा सकते हैं।
अच्छा, बार में साईं बाबा की आरती से शुरू करते हैं?
पहले सबसे पहले शुरू होती है, वो गुड लक लाते हैं बोलते हैं लोग।
ओके। अच्छा,
तो लगा दिया काम पे,
वहां से आपकी एक, एक, एक तरह एक तरह से कमाई शुरू हुई।
कमाई शुरू हुई और साथ में साथ दुनिया को जानने की नजरिया मेरा बदलने लगा। जब थोड़ा पैसा जमा हो गया अराउंड 17 इयर्स, तब मैंने सोचा चलो यार फिर पढ़ाई कर लेते यार, जिंदगी में काम आएगा पढ़ाई भी।
तो फिर आपने दोबारा पढ़ाई उठाई,
जी, पर वो भी कंप्लीटली इलीगल वे से, डुप्लीकेट बोनाफाइड सर्टिफिकेट निकाला
कैसे? अच्छा,
और चर्च गेट में एक नामी कॉलेज है, उसमें मैंने एडमिशन लिया।
हाँ।
नकली माँ बाप बनाए, कस्टमरों से रिक्वेस्ट कर करके नकली माँ बाप बनाए, कॉलेज में एंट्री मिला।
<laughs> हाँ हाँ हाँ,
आ, सवेरे कॉलेज जाते थे, रात को वही डांस बार था।
डांस बार में
पाँच साल ऐसे ही जिंदगी गई मेरी।
ग्रेजुएशन किया आपने?
ग्रेजुएशन कंप्लीट करी वो ही पैसे से।
वाह वाह, सुपर, अमेजिंग अमेजिंग।
Thank you.
उसके बाद आपकी ज़िंदगी कैसे गई? आप एक दफ़ा ग्रेजुएट हो गई उसके बाद
उस दौरान हमारे बार में कभी कभार ये एचआईवी प्रचार करने के लिए लोग आते थे, समझाने के लिए, हाँ, जानकारी देना, तो वॉलंटियर बन गए वहाँ पे।
एचआईवी के बारे में समझाना, उसके बारे में इंफॉर्मेशन देना लोगों को। हाँ हाँ,
तो वहाँ से मैंने एनजीओ सेक्टर में अपनी ज़िंदगी शुरुआत की। वन फाइन डे 2010 में uh, मुझे इंडिया एचआईवी एड्स अलायंस से फ़ोन आया, उन्होंने मुझे ऑफ़र दिया और आज करीबन चार साल से मैं नेशनल लेवल पे एक नेशनल प्रोग्राम संभाल रही हूँ और ये प्रोजेक्ट सत्रह स्टेट्स में आज चल रहे हैं और मैं मैं बहुत गर्व मुझे महसूस होता है कि मैंने अपनी ज़िंदगी as a bar dancer, sex worker, फिर पीयर एडुकेटर, आउटरीच वर्कर और आज मैं एक नेशनल लेवल पे जाके बैठी हूँ।
हम्म, क्या बात है।
तो हिजड़ा समाज में जो आपका जो एक सफ़र रहा, एक जर्नी रही, उसके बारे में हमें कुछ बताइए।
देखो, स्टिग्मा और डिस्क्रिमिनेशन तो ये हमारा बोलते हैं ना चोली दामन का ये है। लोग सोचते हैं कि, कि हिजड़े बड़े बदतमीज होते हैं, गालियां देते हैं, उनको सिर्फ उनके पैसे से मतलब होते हैं। पर हमेशा एक बात याद रखना, ताली दो हाथ से बजती है। पैसे से मतलब इसलिए होते हैं क्योंकि तुमने जॉब नहीं दिया आज तक।
बिल्कुल सही कहा आपने।
आज अगर आप छोटी सी गवर्नमेंट हॉस्पिटल में चले जाओ, ठीक है, जब तक बदतमीजी ना करोगे तब तक तुम्हें तुम्हारा अधिकार नहीं मिलेगा।
हाँ।
मैं जब टेस्टिंग के लिए लेके जाती थी लोगों को, डॉक्टर हाथ लगाने से कतराते थे।
दोस्तों, मैं सभी को बताना चाहूँगा कि सुप्रीम कोर्ट का हाल ही में एक जजमेंट आया है जिसके अनुसार जो हिजड़ा समाज है उनको तीसरा लिंग का औहदा दिया गया है और अब जितने सरकारी डिपार्टमेंट्स हैं उन्हें भी इस बात को कबूल करना होगा और उस और उस अनुसार ही आगे काम करना होगा। तो तो हमें बताइए LGBT कम्युनिटी में हिजड़ों की क्या डेफिनेशन है या कहाँ आप अपने आप को पाते हैं?
हिजड़ा वो इंसान होता है जो एक रिचुअल, एक कस्टम्स और एक परंपरा अपने खुद से अगर जुड़ता है उसके साथ, उसको एक ओर्थ लेना पड़ता है, वो कहलाता है हिजड़ा कहलाता है।
जुड़ता है उसके साथ, एक शपथ लेता है तभी वो पीछे हिजड़ा कहलाता है।
और हिजड़ा बेसिकली हिजड़ा क्या होता है, क्या माँ बाप के साथ इंसान क्यों रहता है? एक सोशल सपोर्ट पाने के लिए। जब मैंने घर छोड़ा था तब मेरे पास कोई सोशल सपोर्ट नहीं था। वो सोशल सपोर्ट मेरे टाइम पे जो मेरे रास्ते के बीच में आ गया, मैंने उसे अपना लिया।
हम्म,
आज मुझे एक सोशल सपोर्ट है, मेरी गुरु है, मेरे गुरु भाई लोग हैं जो मुझे देख, देखेंगे, जो मेरे लिए वरीड है।
बिल्कुल बिल्कुल। तो आपने कभी पीछे मुड़ के अपने फैमिली को फ़ोन किया, उनके पास आप दोबारा गए, कभी ऐसा मौका भी आया?
एक बार फोन करके आ, आ, डैडी से बात किया तो डैडी ने स्ट्रेटली बोल दिया, तू तू हमारे लिए कब कब से मर गया है, and he bang the phone down. तब उम्मीद की सारी दरवाजे बंद हो गई।
ये आपके लिए बहुत मुश्किल हुआ होगा टू एक्सेप्ट कि मेरे फैमिली ने मुझे टोटली रिजेक्ट कर दिया है।
यस, तभी यस, पर आज मैं अपने आप को जहाँ पे देखती हूँ, मेरे एक छोटी सी दुनिया में मैं जहाँ पे रहती हूँ, मैं बोलती हूँ अच्छा ही हुआ, नहीं मांगता ऐसे माँ बाप।
आप समाज को क्या कहना चाहेंगी, क्यों हम हिजड़ा कम्युनिटी को एक्सेप्ट नहीं करते एक इंसान के तौर पे?
ऊपर वाले को जिस नाम से भी बोलो, उसने सबसे ब्यूटीफुल और सबसे बेहतरीन चीज़ जो बनाई है इस दुनिया में, वो इंसान है। और यदि अगर हम उसी चीज़ की अगर हम कदर ना करें तो फिर वो कदर क्या हुई? हम डिसरिस्पेक्ट उससे ही कर रहे हैं ना।
मुझे लगता है कि ये ये वक्त आ गया है कि हमें बदलना चाहिए और अपने अंदर झांक के अपने आप को पूछना चाहिए, मुझे क्या चीज़ रोक रही है कि मैं किसी इंसान को इज्जत और प्यार ना दूं। बहुत बहुत शुक्रिया सिमरन जी हमसे बातचीत करने का।
Thank you.
Thank you so much.
Satyamev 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 Jayate.